दोस्तो आपको तो पता ही होगा कि कल रशव पंत को देरादून के मैक्स अस्पताल से मुंबई के कोकिला बैन अस्पताल में एरलिफ्ट किया गया था लेकिन एरलिफ्ट के करने के बाद ही शोशल मीडिया पर एक खबर संसनी बन गई जिसमें उनके फैंस का कहना है कि रशव पंत को एरलिफ्ट के टाइम सफेज चदर से डखकर क्यों ले जाया गया आखिरकार रशव पंत को क्या हुआ है वहीं एक यूजस ने तो यह तक कह दिया था कि हमसे कुछ छुपाया जा रहा है लेकिन जब हमने इस मामले की पड़ताल की तो हमने पाया कि रशव पंत को चदर से ढखकर इसलिए ले जाय गया ताकि वहां कहड़े मीडिया कर्मी उनकी फोटो ना ले सके और अगर उनका मुझ खुला करके उन्हें ले जाया जाता तो मीडिया कर्मी धक्का मुक्की करके उनकी फोटो लेने की कोशिश करते और उस धक्का मुक्की में किसी को चोट भी लग सकती थी अलाकि कल हुआ भी है लेकिन उसी वक्त रिश्चाप पंच की बहन ने मीडिया करीमियों पर फटकार लगा दी थी फिलाल दोस्तों आपको क्या लगता है आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईएगा